हेलो गैस्ट विल्कम टो शेडी पॉर और मैं विकास दूते हैं आप बात करने वाले हैं CCRS यानि कि यहां पर आयरवेदिक में जो LDC और UDC के जो भरतियां आए थी उसके उपलच में आपके कुछ बाते करने वाले हैं जैसे कि आपके एडमिट कार्ट कब आने वाला है और आ आस्थाई जाब है यानि कि दो साल के बाद आपको निकाल दिया जाएगा कुछ इस तरीके से चुछे जो यहां पर सुनने को मिल लें तो चलिए देख लेते हैं इसके ओफिसेल लॉडिपिकेशन से दोस्तों वीडियो परसंदाइद इसको लाइक भी कर दीजगा और चैन पड़े हुए हैं यानि कि लगबग दो लाग अगर कहें तो इसमें बुरा नहीं हुगा दो लाग जो है फार्म इसके लिए आवेदन किये गए हैं तो गैस यहां पर चलिए हैं बात कर लेते हैं कि आपकी जो परिक्षा है या फिर ऑनलाइन होने वाली है तो गैस देखे जो परिक्षा है यह टोटली आफलाइन होगी यानि कि ओमार बेस्ट पर आपकी परिक्षा होने वाली है और इसमें आपको ऑनलाइन नहीं देना है तो आप इसका सलेबस वगरह सब इसकी ओफिसेल वेबसाइट से जाकर चेक कर सकते हैं और इसी में एक पॉइंट दिया यह यहाँ पर देख सकते हैं और टाइपिंग टेस्ट के लिए जो आपका LDC है उसमें एक अनुपाद चार यानि की चार गुना लोगों को बुलाया जाएगा टाइपिंग के लिए अगर आप इसमें कॉलिफाई हो जाते हैं उसमें के हिसाब से मेरिट जो है बनाई जाए अथर्टी टू मैक्समें प्रेड आप वन यर यानि की नों बताया है कि दिखें जो यह जौब यह अस्थाई है ठीक है यह इस्थाई जौब नहीं है इस पॉइंट के हिसाब से अगर बात करते हैं यानि की यह सिर्फ दो साल के लिए आपके प्रोवेशन पर ले रहे हैं ठीक है यह एक्जाम जा रहे है वह दो साल के लिए नहीं कि चल सकती है इसके परमनेंट है उसके रहा है कि प्रोवेशन आप तू इयर्स बीशीर्ट करेंगे और दो साल अगर ज़ौब कर लेते हैं उसके बार डिसाइड किया जाएगा उनके काम पर यह पी जिवह जो मैने तो यह चीजह यह आपको क्लियर कर दिये तो इसका अगर बात कर लेट जो है यह मार्श में कजहांनाे चला कर? और आने वाले समय में 10-15 दिनों में आपकी जो है एडमिट कार्ड वो जारी करी जा सकती है और जो इसका जो एक्जाम है वो लगबग आपका मार्च के सुरुवात में या फिर मार्च 15 मार्च के आसपास आपका जो एक्जाम इसका हेल्ड करा जा सकता है तो यहां पर आपको त्यारी करना चाहते है तो इसके लिए आपको लिए अभी वीडियो लेकर आऊंगा जिसमें आपको जनल अवेले मैथमेटिक जितना भी कोर्स है आपका उसकी त्यारी करवा दोंगा ठीक है तो जो भी आपके डाउट थे वो क्लियर हो गए हो तो अगर अभी तक आपको कोई भी डाउट है कोई भी कोश्चन है तो आप उनको नीचे कैमेंट कर सकते हैं मिलते हैं नए वीडियो तब तक लिए थैंक्यू सो मच